हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज बनाने जा रही हूँ एक और नई डिज़ाइन का doormat और इसे बनाने के लिए मैंने दो कलर की वूल ली है और नाइन नंबर सिलाई ली है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, सबसे पहले हम यहाँ पे फंदे डालेंगे इस तरह से। देखिए, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। चौदह फंदे हमने इस कलर से डाले। अब चौदह फंदे हम येलो कलर से डालेंगे। ये देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। यहाँ पे देखिए टोटल अट्ठाईस फंदे हमने ले लिए हैं। आप पेयर के हिसाब से बराबर बराबर फंदे ले लें, जितना मर्जी इसको आपको बड़ा बनाना है। तो अब फर्स्ट रो हम इसकी यहाँ से देखिए उल्टा बुनेंगे। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह। तेरह फंदे हमने बुने और देखिए एक फंदा हम ये येलो वाला इससे बना लेंगे। तो यहाँ पे देखिए दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह। ये देखिए यहाँ पे एक फंदा ये हमने इधर से कर लिया तो पंद्रह फंदे हो गए। अब यहाँ से देखिए इस वाली कली को हम ऐसे ऊपर के साइड ले जाएंगे अभी। तो यहाँ से हमने इसको उतार लिया और यहाँ से हम जो जिस कलर से है उसको हम वैसे ही लास्ट तक बुनते हुए जाएंगे। येलो कलर का येलो से और इस कलर को इस कलर से। ये देखिए अब देखिए ऐसे क्रॉस कराना है आपको, इस चीज़ का ध्यान रखना है। देखिए इसको हम टाइट करेंगे, थोड़ा सा खींच के इसको आगे लाएंगे, यहाँ से हम येलो से बना लेंगे। पूरी रो हम येलो से बनाते हुए लास्ट तक जाएंगे। ये देखिए इस तरह से ऐसे। अब देखिए यहाँ से हम फिर से पलट लेंगे और देखिए यहाँ से अब हम इसको उतार लेंगे, बूल अपने तरफ करके। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, बारह फंदे बुने। अब देखिए इसको हम इधर कर लेंगे और यहाँ से एक फंदा हम फिर से येलो वाला फिरोजी कलर से बना लेंगे। तो यहाँ पे दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह और सोलह। ये देखिए इस तरह से ये एक एक फंदा इसमें से ये फ्रोजी होते जाएंगे। इसको हम ऐसे कर लेंगे। अब यहाँ से देखिए जो जैसा है उसको हम वैसे ही बुन लेंगे। इधर की रो कंप्लीट कर ली मैंने। अब देखिए यहाँ से हम इस फंदे को उतार लेंगे, वूल अपने तरफ। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, ग्यारह फंदे बुने। इसको हम इधर करेंगे। यहाँ से एक फंदा वापस हमने फ्रोजी कलर से बुन लिया। ये देखिए इस तरह से अभी इसको बनाना है। इसको हम ऐसे कर लेंगे। देखिए अब देखिए इसी तरीके से हम एक एक फंदा ये करते हुए लास्ट यहाँ पे चार फंदे रह जाएंगे जब हम आपको दिखाएंगे। तो देखिए यहाँ पे तीन और तीन छः और एक सात, सात फंदे अभी बचे हैं और एक दो दो हमने कर लिए, तीसरा फंदा ये हो रखा है। तो हम यहाँ से ये रो कंप्लीट कर देंगे। उसके बाद हम आपको ये इतना करके फिर दिखाते हैं।
ये देखिए, इधर से हमने एक एक फंदा करते हुए बना लिया। और देखिए यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस दस फंदे हमने कर लिए। अब देखिए यहाँ पे मेरे पास चार फंदे हैं, तो हम एक उतार लेंगे, एक बुन लेंगे। अब इस रो में हम ये दो फंदे एक साथ बनाएंगे, एक और दो। अब पूरी रो हम इसी कलर से लास्ट तक बुन लेंगे और सीधे तरफ से ये रो कंप्लीट कर लेंगे। इधर से रो हमने कंप्लीट कर ली और देखिए हमने इस कलर को क्रॉस नहीं किया है, यहाँ पे दो फंदे हमने छोड़ दिए। अब देखिए हम कली को अंदर के साइड ले जाएंगे, तो यहाँ से पहले हमने इस फंदे को उतारना है, एक बुनना है। अब दो फंदे हमने लास्ट टाइम किए थे, तो अब हम दो पहले लेंगे और देखिए यहाँ से हम सभी फंदे बुन लेंगे और सीधी रो पूरा हम कंप्लीट करके फिर दिखाएंगे। ये देखिए इधर की रो कंप्लीट कर ली। अब देखिए हम एक एक फंदा लेते हुए इसको बनाएंगे और देखिए यहाँ से हम इस फंदे को उतारेंगे, बूल अपने तरफ, दो, तीन, चार, अब एक फंदा हम ले लेंगे, पाँच, यहाँ से ये फंदे बना लेंगे। अब देखिए इसी तरीके से एक एक फंदा लेते हुए हम आधे फंदे कर लेंगे। तो यहाँ पे चौदह फंदे से स्टार्ट किया था, तो चौदह फंदे तक हम कर लेते हैं, फिर दिखाते हैं। ये देखिए यहाँ पे हमने इस डिजाइन को कंप्लीट कर लिया। चौदह चौदह फंदे मेरे पास फिर से आ गए। अब देखिए ये वाले फंदे जो हैं हम येलो से बुन लेंगे, येलो वाले हम फिरोजी से बुन लेंगे। तो ये वाली डिजाइन इस साइड आ जाएगी और ये जो है वो इस साइड आ जाएगी। सिर्फ इतना ही चेंज करना है और बिल्कुल ये इजी है। ये देखिए यहाँ से अब हम ये वाला कलर लगा लेंगे, एक, दो, तीन, और देखिए इसको हम ऐसे कर देंगे, चार, पाँच, छः, सात, आठ, और देखिए नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। आपके जितने फंदे हैं इसी हिसाब से आपको बनाने हैं। यहाँ से अब देखिए दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। ये देखिए अब इस साइड की जो रो है उसको हम बना लेते हैं। इधर की रो हमने कंप्लीट कर ली। अब देखिए जैसे हमने ये वाले बनाए थे ठीक वैसे ही अब हम यहाँ से एक एक फंदा ये फिरोजी का बढ़ाते जाएंगे। लास्ट में जब चार फंदे रह जाएंगे तो हम एंड में जो यहाँ वाली डिजाइन है वो हम दो फंदे एक साथ ले लेते हैं। तो इस तरह से इसको बना के कंप्लीट करना है। इसकी लंबाई आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। तो हम इसको बना लेते हैं, फिर दिखाते हैं।